Hello everyone, this is Neha, welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो बच्चा आज हम लोग करेंगे micro का हमारा chapter number seven, production function and returns to a factor. देखो इससे पहले हम लोगों ने micro के सिक्स चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए और स्टैट्स के भी हम लोग फाइव चैप्टर्स काफ़ी डिटेल में कंप्लीट कर चुके हैं, प्लस बीएसटी का तो मैंने आपका पूरा कोर्स अपलोड कर दिया। और ये जो सीरीज़ है, इस सीरीज़ के अंदर हम लोग डिटेल के अंदर हर चैप्टर को वन शॉट में कंप्लीट कर रहे हैं। मैं कोशिश कर रही हूँ कि विद इन वन आवर हम लोग हर चैप्टर को डिटेल में कंप्लीट करें। तो चैनल पर हो, अगर कोई भी चैप्टर आपको पढ़ना है, आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर, कमेंट्स के अंदर micro, स्टैट्स और बीएसटी तीनों की डिटेल्ड प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा। प्लीज एक बार चेक करना, these playlist are going to help you a lot. तो शुरू करते हैं हम लोग हमारा चैप्टर। क्या नाम है चैप्टर का? Production function and returns to a factor. तो देखो सबसे पहले बात करते हैं कि यार ये प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है। प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है? देखो हमें पता है, अब देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर हमें कोई भी चीज, अभी तक हम सारी चीजें किसकी नजर से पढ़ रहे थे? कंज्यूमर की नजर से पढ़ रहे थे। अब हम हर चीज को पढ़ेंगे एक प्रोड्यूसर की नजर से। प्रोड्यूसर कौन होता है? जो गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करता है, जो रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट करता है, वो कौन है? प्रोड्यूसर है। तो हर चीज यहाँ पर अब हमें प्रोड्यूसर की नजर से सोचनी है। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर प्रोड्यूसर भाई साहब को प्रोडक्शन करना है, गुड्स और सर्विसेज बनाने हैं, तो उन्हें किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है? तो देखो प्रोड्यूसर को चाहिए होता है लैंड, क्योंकि अल्टीमेटली वो लैंड पर ही प्रोडक्शन करेगा, लैंड, बिल्डिंग कुछ भी हो सकता है। Then producer को चाहिए लेबर, क्योंकि बिना एम्प्लॉइज के काम नहीं हो सकता, लेबर बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आती है कैपिटल, भाई बिजनेस चलाने के लिए पैसा तो चाहिए, कैपिटल तो चाहिए, मशीन्स वगैरह तो चाहिए। और लास्ट हमारे पास में आता है एंटरप्रेन्योर। कौन होता है एंटरप्रेन्योर? वो पर्सन जिसका बिजनेस में सारा का सारा दिमाग लगता है। तो ये चार क्या कहलाते हैं हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। क्या है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन? अब देखो यहाँ पर हम एंटरप्रेन्योर की बात नहीं करेंगे, क्योंकि हम सिर्फ फिजिकल इनपुट्स की बात कर रहे हैं, हम सिर्फ मटीरियलिस्टिक चीजों की बात कर रहे हैं, मटीरियल की बात कर रहे हैं। तो ये जो लैंड है, लेबर है, कैपिटल है, ये सारी चीजें क्या है हमारे लिए? फिजिकल इनपुट्स। क्या है? Physical inputs. आप सब कौन हो? प्रोड्यूसर हो। ये सारी चीजें प्रोड्यूसर के लिए क्या है? फिजिकल इनपुट्स हैं। और इन इनपुट्स की हेल्प से प्रोड्यूसर भाई साहब अपना प्रोडक्ट बना के तैयार करते हैं, यानी कि क्या तैयार करते हैं? फिजिकल आउटपुट तैयार करते हैं। तो वही है इन इनपुट्स और आउटपुट के बीच के रिलेशन को क्या बोला जाता है? प्रोडक्शन फंक्शन। समझ में आया? प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करने के लिए लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर को यूज करता है। एंटरप्रेन्योर को हम यहाँ पर कुछ नहीं मान रहे। तो ये जो बाकी की तीन चीजें हैं ये क्या है? प्रोड्यूसर के इनपुट्स है। इन इनपुट्स की हेल्प से प्रोड्यूसर क्या बनाता है? आउटपुट बनाता है। तो इनपुट्स और आउटपुट के बीच के रिलेशन को बोला जाता है प्रोडक्शन फंक्शन।
अब देखो यहाँ पर जो लेबर है, एम्प्लॉयज हैं, उन्हें हम एल से डिनोट करते हैं, कैपिटल एल। और जो लैंड है, जो कैपिटल है, यानी कि जो मशीन्स वगैरह है, तो याद रखना लैंड और कैपिटल दोनों को इकट्ठा हम के से डिनोट करते हैं और यहाँ पर के का मतलब होता है कैपिटल। समझ में आ गया? लेबर को हम एल से डिनोट करेंगे, लैंड और कैपिटल दोनों को हम के से डिनोट करते हैं, सी से डिनोट नहीं करते, और इसका मतलब होता है कैपिटल। चमका अच्छे से। अब मैंने कहा मान लो प्रोड्यूसर भाई साहब ने तीन तो लेबर यूज करी और साथ में प्रोड्यूसर भाई साहब ने दो कैपिटल यूज करी, ये समझ लो दो मशीन्स यूज करी, ठीक है, हम लैंड भी बोल सकते हैं, मशीन्स भी बोल सकते हैं। तो तीन लेबर और दो कैपिटल मतलब दो मशीन्स को यूज करके जो प्रोड्यूसर है, मान लो वो ये पेन बनाता है, उसने ऐसे सौ पेन बनाए हैं, सौ यूनिट्स जनरेट करी, तो ये क्या है, ये प्रोडक्शन फंक्शन है कि तीन लेबर और दो कैपिटल की हेल्प से उसने हंड्रेड यूनिट्स प्रोड्यूस करी है। समझ में आ गया अच्छे से? तो production function is the functional relationship between physical inputs and physical output of a commodity. Production function क्या है? एक फंक्शनल रिलेशनशिप है, किसके बीच में? फिजिकल इनपुट्स और फिजिकल आउटपुट के बीच के रिश्ते को क्या कहते हैं? प्रोडक्शन फंक्शन। चमका अच्छे से। अब इसे एल्जेब्रिकली कैसे लिखते हैं? तो यहाँ पर मैंने लिखा है क्यू एक्स। क्यू का मतलब होता है क्वांटिटी, कितनी यूनिट्स बनाई, सौ यूनिट्स बनाई, पचास यूनिट्स बनाई, और एक्स का मतलब है कोई भी एक्स कमोडिटी, पैन है, ब्रेड है, कोई भी चीज है। तो Q X, quantity of X is a function of, F का मतलब है फंक्शन ऑफ, ब्रैकेट में लिखेंगे एल, एल का मतलब हो गया लेबर, कॉमा के, के का मतलब हो गया हमारा लैंड, हमारी कैपिटल, हमारी मशीन्स वगैरह। समझ में आ गया अच्छे से? तो Q X is a function of labour and capital, correct है। आगे देखो, अब हम बात करते हैं फिक्स्ड एंड वेरिएबल फैक्टर्स। हमें पता है प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करने के लिए कुछ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को यूज करता है, जैसे लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप। अब ये जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, कुछ फैक्टर्स तो उसके क्या होते हैं, फिक्स्ड फैक्टर्स होते हैं, वहीं कुछ फैक्टर्स क्या होते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं। सबसे सिंपल सा है, फिक्स्ड का मतलब है कोई चीज फिक्स्ड है, इसे आप इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते, ये चीज क्या है, कांस्टेंट है। लेकिन वेरिएबल का मतलब होता है ये चीज चेंज होती रहती है। समझ पा रहे हो ना? फिक्स्ड मतलब कांस्टेंट, आप इंक्रीज और डिक्रीज नहीं कर सकते, लेकिन वेरिएबल का मतलब है इस चीज को आप इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा लैंड की बात करते हैं। अब मैं एक बहुत ही शॉर्ट पीरियड की बात कर रही हूँ, यहाँ पर इको में शॉर्ट पीरियड का मतलब होता है एक साल तक का पीरियड। एक साल तक का पीरियड इतना शॉर्ट पीरियड होता है कि अगर प्रोड्यूसर के पास में एक लैंड है ना, तो वो एक ही लैंड यूज करेगा, वो लैंड को इंक्रीज नहीं कर सकता, वो नया लैंड नहीं खरीद सकता। फॉर एग्जाम्पल मशीन की बात करते हैं, मैंने कहा प्रोड्यूसर के पास में अगर तीन मशीन है तो वो तीन ही मशीन यूज करेगा, वो मशीनरी को एक साल के अंदर इंक्रीज नहीं कर सकता। शॉर्ट पीरियड है यार, शॉर्ट पीरियड के अंदर वो नया लैंड भी नहीं खरीद सकता, वो नई मशीन भी नहीं खरीद सकता, वो एक ही लैंड और तीन मशीन जितना है उतना ही यूज करेगा। तो ये जो मशीन है, लैंड है, ये क्या है, फिक्स्ड फैक्टर्स हैं। प्रोडक्शन चाहे कम हो चाहे प्रोडक्शन ज्यादा हो, फिक्स्ड फैक्टर्स कैसे रहते हैं, हमेशा कांस्टेंट रहते हैं, इन्हें हम इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। समझ में आ गया? वही जो दूसरे फैक्टर्स होते हैं वो कौन से फैक्टर्स होते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं। अब वेरिएबल फैक्टर्स वो फैक्टर्स हैं जिन्हें हम इंक्रीज भी कर सकते हैं, जिन्हें हम डिक्रीज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक मिठाई की दुकान है, एक मिठाई की दुकान पर हमेशा टेन वर्कर्स काम करते हैं। अब ये दस वर्कर्स तो क्या है, परमानेंट वर्कर्स है। परमानेंट किसके अंदर आते हैं, फिक्स्ड के अंदर आते हैं। ये दस वर्कर्स ऐसे हैं, चाहे मिठाई बने चाहे मिठाई ना बने, इन दस वर्कर्स को तो मान लो तनख्वाह सैलरी देनी ही है। अब मान लो दिवाली का सीजन आ जाता है, नॉर्मली मिठाई की दुकान पर सौ यूनिट्स की डिमांड होती है, यानी कि सौ मिठाइयाँ बिकती है, लेकिन दिवाली आ गई, क्रिसमस आ गया, होली वगैरह आ गई, एकदम से डिमांड बढ़ जाती है। अब वन हंड्रेड यूनिट्स नहीं चाहिए, अब डिमांड आती है फाइव हंड्रेड यूनिट्स की, प्रोडक्शन ज़्यादा करना पड़ेगा, तो ऐसे में लेबर इंक्रीज करनी पड़ेगी। अभी तक हमारे पास में दस वर्कर्स थे, अब प्रोड्यूसर कहीं ना कहीं बीस वर्कर्स रखेगा, बीस हलवाई और बुलाएगा। तो ये जो लेबर है, लेबर क्या है हमारा वेरिएबल फैक्टर है कि अगर हमें प्रोडक्शन ज़्यादा करना है तो हम लेबर ज़्यादा हायर करेंगे, प्रोडक्शन कम करना है तो हम लेबर को हटा देंगे। समझ में आ गया? तो फिक्स फैक्टर्स के अंदर लैंड आता है, मशीन आती है जो कांस्टेंट रहती है, चाहे प्रोडक्शन कम हो ज़्यादा हो, हम इन्हें इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। लेकिन वेरिएबल फैक्टर्स के अंदर लेबर आ जाती है, प्रोडक्शन ज़्यादा करना है लेबर भी ज़्यादा चाहिए, प्रोडक्शन कम करना है तो हम लेबर को क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। चमक गया अच्छे से? तो fix factors are those the application of which does not change with the change in volume of output. Fix factors वो फैक्टर्स है जैसे लैंड और मशीन, जिनका एप्लीकेशन आउटपुट के वॉल्यूम के साथ में चेंज नहीं होता, चाहे जीरो मिठाई बनाने का ऑर्डर आए चाहे हजार मिठाइयां बनाने का ऑर्डर आए, हमारा लैंड और मशीन क्या रहेगा, सेम रहेगा। लेकिन variable factors are those factors the application of which changes with the change in volume of output. Variable factors के अंदर हमारी लेबर आ जाती है जिसका एप्लीकेशन आउटपुट के साथ में चेंज होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपका एक बुटीक है, तो अगर मान लो कम ड्रेसेस बनानी है तो कम लेबर की रिक्वायरमेंट होगी, बहुत सारी ड्रेसेस बनाने का ऑर्डर आ जाता है तो ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन आपका जो लैंड है, आपकी जो मशीन है वो तो सेम रहेगा। समझ में आ गया? ये क्या है, वेरिएबल फैक्टर्स है। चमका अच्छे से।
आगे देखो, अब हम बात करते हैं शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन। पहले हम शॉर्ट रन पढ़ेंगे, then हम लॉन्ग रन पढ़ेंगे, बाकी हमारे कोर्स के अंदर शॉर्ट रन है। शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन अभी मैंने बताया था। शॉर्ट रन का मतलब होता है इतना छोटा पीरियड। शॉर्ट रन का मतलब है एक साल तक का पीरियड, इतना छोटा पीरियड कि इस पीरियड के अंदर हमारे जो कुछ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो तो कैसे होते हैं, वेरिएबल होते हैं, जैसे पीछे हम लोगों ने पढ़ा, और कुछ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हमारे कैसे होते हैं, फिक्स्ड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा लैंड, मशीनरी, ये सारी चीजें क्या होती हैं, कांस्टेंट होती हैं, फिक्स्ड होती हैं। तो मैं बोल सकती हूँ जो के है, के का मतलब क्या है, मशीनरी, हमारा लैंड, ये क्या होता है, हमारा फिक्स्ड फैक्टर होता है। शॉर्ट पीरियड के अंदर हम नया लैंड, नई मशीनरी नहीं खरीद सकते। लेकिन जो वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं जैसे लेबर, वो वेरिएबल होता है, उसे हम इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो शॉर्ट रन मतलब इतना छोटा पीरियड जिसके अंदर कुछ फैक्टर्स हमारे वेरिएबल होते हैं, कुछ फैक्टर्स हमारे कैसे होते हैं, फिक्स्ड होते हैं। अगर प्रोड्यूसर को आउटपुट इंक्रीज करना है यानी कि प्रोडक्शन बढ़ाना है, तो वो किसे बढ़ाएगा, सिर्फ वो सिर्फ वेरिएबल फैक्टर्स को बढ़ाएगा, वो लेबर को इंक्रीज करेगा, वो फिक्स्ड फैक्टर्स को कुछ नहीं कर सकता। फिक्स्ड फैक्टर्स हमारे कैसे हैं, कांस्टेंट है। तो short run is a period of time when production can be increased only by increasing the application of variable factor. Short run इतना छोटा पीरियड है, एक साल तक का पीरियड है कि अगर प्रोड्यूसर भाई साहब को प्रोडक्शन बढ़ाना है तो वो सिर्फ वेरिएबल फैक्टर्स को इंक्रीज करेंगे, वो सिर्फ लेबर को बढ़ा सकते हैं। फिक्स्ड फैक्टर्स लैंड और मशीनरी हमारे कैसे रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। चमक गया अच्छे से। तो देखो इसे हम कैसे लिखते हैं, क्यू एक्स यानी कि quantity, units of X commodity is a function of labour and capital. और यहां पर हम लोगों ने के के ऊपर क्या लगा दिया, बार लगा दिया। Q X is a function of labour and capital. K के ऊपर बार लगाने का मतलब है कि यहाँ पर जो कैपिटल है हमारी वो कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है। लैंड और मशीनरी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। ये चीज हमेशा दिमाग में रखनी है क्योंकि हमारे कोर्स के अंदर सिर्फ क्या है, शॉर्ट रन है। चमका अच्छे से। अब देखो जब हम शॉर्ट रन की बात करते हैं तो मैंने क्या बताया, के यहाँ पर कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है, लेबर हमारी चेंज होती रहती है, तो कहीं ना कहीं के और लेबर के बीच का रेशियो बदलेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा 100 यूनिट्स बनानी है, ठीक है, 100 यूनिट्स बनानी है, शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं, तो प्रोड्यूसर दो तो लेबर यूज कर रहा है और साथ में वो एक मशीन यूज कर रहा है। आप मशीन ले लो, लैंड ले लो, कुछ भी ले सकते हो, एक मशीन यूज कर रहा है तो वन कैपिटल हो गई। मैंने कहा मान लो 200 यूनिट्स बनानी है, ज्यादा डिमांड आ गई, पहले 100 यूनिट्स बना रहे थे, अब 200 यूनिट्स बनानी है, शॉर्ट रन की हम बात कर रहे हैं। तो अगर हमें हमारा आउटपुट बढ़ाना है तो हम सिर्फ क्या बढ़ा सकते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ा सकते हैं, फिक्स फैक्टर्स हमारे कांस्टेंट रहेंगे। तो पहले भी एक मशीन थी, अभी भी एक मशीन है, हम सिर्फ लेबर को क्या कर देंगे, डबल कर देंगे, क्योंकि ऑर्डर डबल हो गया, हम लेबर को भी क्या कर देंगे, डबल कर देंगे। तो पहले ये रेशियो कितना था, टू रेशियो वन।
अब रेशियो कितना है, फोर रेशियो वन। तो यहाँ पर क्योंकि हमारी कैपिटल कांस्टेंट है तो जो रेशियो है लेबर और कैपिटल का, ये क्या होता रहता है, हमेशा चेंज होता रहता है, क्योंकि फिक्स फैक्टर्स क्या है, कैपिटल क्या है, कांस्टेंट है। क्योंकि ये रेशियो बदलता जा रहा है इसीलिए शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन जो हम पढ़ रहे हैं इसी को हम variable proportions type production function भी बोलते हैं। Variable proportions type production function क्यों? क्योंकि ये जो रेशियो है ना टू रेशियो वन अब है फोर रेशियो वन, ये रेशियो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। ये रेशियो कैसा है, वेरिएबल है, यानी कि चेंज हो रहा है। तो इसका दूसरा नाम हो गया variable proportions type production function. Easy peasy. अब अगर इसे आपको ग्राफ पर प्रेजेंट करना है, हालांकि ये आएगा नहीं, तो कैसे प्रेजेंट करेंगे मैं बताती हूँ। देखो एक्स एक्सिस ले लो, एक्स एक्सिस पर हम हमारी लेबर शो करें जिसे एल से डिनोट करते हैं। वाई एक्सिस पर दूसरी चीज ले लो कैपिटल, यानी कि लैंड मशीनरी, जिसे हम के से डिनोट करते हैं। अब यहाँ पर हमें पता है लेबर मैक्सिमम कितनी गई थी, फोर गई थी, तो लेबर हम फोर तक बना देते हैं, zero one two three four, और कैपिटल हमारी वन ही थी तो एक काम करो वन तक बना दो। अब इसे हम प्लॉट कैसे करेंगे बहुत आराम से देखना। मैंने कहा लेबर टू तो कैपिटल कितनी है, वन है, लेबर टू कैपिटल कितनी, वन, तो लेबर टू मतलब यहां से आएगा इस तरह से, ये लाइन आपको नहीं बनानी, और कैपिटल कितनी है, वन है, तो ये यहां पर आ गया, समझ में आ गया। अगला है लेबर फोर और कैपिटल कितनी है, वन, तो लेबर फोर यहां से आएगा और कैपिटल अभी भी कितनी है, वन ही है, ये यहां पर आएगा। तो अगर मैं इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करती हूँ, आपको सिर्फ ये पॉइंट्स बनाने हैं, आपको ये जो मैंने बनाई है ना इस तरह से लाइंस, वो लाइंस नहीं बनानी। तो मैं दोबारा बताती हूँ, लेबर टू कैपिटल कितनी है, वन, फिर लेबर फोर है, कैपिटल कितनी है, वन। अगर मैं इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करती हूँ तो ये हमारे पास में एक स्ट्रेट लाइन बन गई। ये क्या शो कर रहा है कि कैपिटल क्या है हमारे पास में, कांस्टेंट है, कैपिटल वन थी, वन ही है, लेबर हमारी इंक्रीज होती जा रही है। चमक गया अच्छे से, लेबर हमारी पहले टू थी, अब लेबर कितनी है हमारी, फोर है। तो इसे हम क्या कहेंगे, variable proportions type production function. अगला हमारे पास में आता है long run production function. Long run production function मतलब ये लॉन्ग रन है, यानी कि एक साल से लंबा पीरियड है। अब एक साल से अगर लंबा पीरियड है तो इस पीरियड के अंदर अगर मान लो प्रोडक्शन ज्यादा करना है, आउटपुट बढ़ाना है, तो लेबर तो हमेशा बढ़ाते हैं, वो तो हम शॉर्ट रन में भी बढ़ा देते हैं। लेकिन ये लॉन्ग रन है, इस पीरियड के अंदर प्रोड्यूसर जो है वो नया लैंड परचेज कर सकता है, मतलब वो लैंड को इंक्रीज कर सकता है। प्रोड्यूसर जो है वो नई मशीन भी खरीद सकता है। इनफैक्ट अगर उसका एक छोटा बिजनेस है, स्मॉल स्केल बिजनेस है, लंबे समय के अंदर दस पंद्रह साल के अंदर वो छोटे से बिजनेस को बड़ा बिजनेस भी बना सकता है। तो लॉन्ग रन मतलब वो पीरियड इतना बड़ा बड़ा पीरियड है कि अगर प्रोड्यूसर को प्रोडक्शन बढ़ाना है तो वो लेबर तो बढ़ाएगा ही, वो अपना लैंड, अपनी मशीन यानी कि कैपिटल को भी इंक्रीज कर सकता है। तो लॉन्ग रन वो पीरियड है When there is no difference between fixed factors and variable factors, जब वो जो पीछे हम लोगों ने पढ़ा था फिक्स फैक्टर्स और वेरिएबल फैक्टर्स, उनका डिफरेंस ही खत्म हो जाता है। सारे फैक्टर्स ही कैसे फैक्टर्स हैं, वेरिएबल फैक्टर्स हैं। भाई लेबर तो वेरिएबल फैक्टर है ही, उसे हम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। लैंड और मशीन को भी हम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, ये भी क्या बन जाते हैं, हमारे वेरिएबल फैक्टर्स बन जाते हैं। कोई भी फैक्टर फिक्स्ड फैक्टर नहीं रहता। Both labour and capital are variable factor. Output is increased by increasing the application of both the factors. अगर हमें आउटपुट को इंक्रीज करना है तो हम दोनों फैक्टर्स को इंक्रीज करेंगे, लेबर और कैपिटल को। कुछ भी यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है। तो इसे हम कैसे बताते हैं, output is a function of labour and capital. और यहाँ पर हम के के ऊपर बार नहीं लगाएंगे क्योंकि बार शो करता है कि वो चीज कांस्टेंट है, फिक्स्ड है। लेकिन यहाँ पर लेबर भी वेरिएबल है और यहाँ पर कैपिटल भी हमारा वेरिएबल फैक्टर है, कुछ भी फिक्स्ड नहीं है, तो यहाँ पर हमें बार नहीं लगानी। समझ में आ गया अच्छे से? तो शॉर्ट रन के अंदर कुछ फैक्टर्स वेरिएबल होते हैं, कुछ हमारे फिक्स्ड होते हैं, लेकिन लॉन्ग रन के अंदर सारे फैक्टर्स हमारे कैसे होते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं। अगर हमें आउटपुट इंक्रीज करना है तो हमें सारे फैक्टर्स को इंक्रीज करना पड़ेगा। तो देखो लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर जो फैक्टर रेशियो होता है वो कांस्टेंट रहता है। पहले वाले में हम लोगों ने देखा था फैक्टर रेशियो हमारा चेंज हो रहा था, टू रेशियो वन था, फोर रेशियो वन था, ये क्या हो रहा था हमारा चेंज हो रहा था। तो ये कैपिटल क्या थी हमारी, कांस्टेंट थी। लेकिन यहाँ पर हमारा जो फैक्टर रेशियो है वो कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है। मैंने कहा मान लो 200 यूनिट्स बनाने का ऑर्डर आ रहा है तो प्रोड्यूसर जो है वो 3 तो लेबर यूज कर रहा है और 2 कैपिटल यूज कर रहा है, लॉन्ग रन है। अब मान लो 400 यूनिट्स बनाने का ऑर्डर आ गया, लॉन्ग रन है, तो लॉन्ग रन के अंदर वो अपनी लेबर को तो डबल कर ही रहा है क्योंकि आउटपुट डबल हो गया, वो अपनी कैपिटल को भी डबल कर देगा, 2 से 4 कर देगा, क्योंकि लॉन्ग रन के अंदर वो लेबर तो इंक्रीज करेगा ही, वो कैपिटल भी इंक्रीज कर सकता है। तो देखो पहले रेशियो कितना था, थ्री रेशियो टू, यही था। अब आप देख लो अब रेशियो क्या है, सिक्स रेशियो फोर, इसे काट के देखो टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, तो अभी भी रेशियो क्या आ रहा है, थ्री रेशियो टू। तो यहाँ पर ये जो रेशियो है ये क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, इसीलिए इसे हम बोलते हैं constant proportions type production function. क्या कहते हैं, constant proportions type production function. देखो एक्स एक्सिस पर वही लेबर, वाई एक्सिस पर कैपिटल। देखो लेबर हमारी मैक्सिमम 6 तक जा रही है, तो 0 1 2 3 4 5 6 हमने ले ली, और कैपिटल हमारी मैक्सिमम 4 गई है, 1 2 3 4। प्लॉट करते हैं, मैंने कहा जब लेबर, अ, 3 है तो कैपिटल 2 है, लेबर 3 है तो ये यहाँ से आएगा, ठीक है, और कैपिटल कितनी है, 2 है, ये यहाँ आएगा, तो ये कहीं ना कहीं यहाँ आ रहा होगा। समझ में आ गया। फिर लेबर 6 है और कैपिटल कितनी है, मैंने गलती से यहाँ के लिख दिया, लेबर 6 है कैपिटल 4 है, लेबर 6 है तो ये यहाँ से आ रहा होगा और कैपिटल कितनी है, फोर है, तो ये यहाँ आ रहा होगा। अब अगर हम इन दोनों को ज्वाइन कर देते हैं तो ये कहीं ना कहीं इस तरह से बन रहा है। समझ में आ गया? तो ये हमारा किस तरह से आ रहा है, इस तरह से आ रहा है। ये क्या है, constant proportions type production function की यहाँ पर ये जो रेशियो है, ये रेशियो कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है, और शॉर्ट रन के अंदर ये रेशियो क्या होता है, चेंज होता है। समझ में आ गया अच्छे से? तो देखो अब हम एक बार डिफरेंस देख लेते हैं शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर और लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर। देखो सबसे पहली बात, short run production function, long run production function, type of production function की बात करते हैं। Short run production function is a production function in which factor ratio tends to change with the change in volume of output. पीछे हम लोगों ने देखा था शॉर्ट रन के अंदर जो फैक्टर रेशियो है वो चेंज होता रहता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा हंड्रेड यूनिट्स बनानी है तो मान लो हम यूज कर रहे हैं दो लेबर और एक कैपिटल। मैंने कहा 200 यूनिट्स बनाने का ऑर्डर आ गया तो हम सिर्फ लेबर को इंक्रीज कर रहे हैं, हमारी कैपिटल क्या है, सेम है। तो यहाँ पर ये जो रेशियो है पहले था टू रेशियो वन, अब है फोर रेशियो वन, तो ये रेशियो चेंज होता रहता है, इसे बोला जाता है variable proportions type production function. लेकिन लॉन्ग रन के अंदर हमारा ये जो फैक्टर रेशियो है वो अभी हम लोगों ने देखा था रेशियो हमारा चेंज नहीं होता। पहले भी रेशियो थ्री रेशियो टू था, अभी भी रेशियो कितना आ रहा है, थ्री रेशियो टू आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा फैक्टर रेशियो सेम रहता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, constant proportions type production function. पहला क्लियर हो गया। सेकंड है manner of increasing output. Short run के अंदर अगर हमें आउटपुट को इंक्रीज करना है तो हम सिर्फ किसे इंक्रीज करते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स को इंक्रीज करते हैं, यानी कि हम लेबर को इंक्रीज कर देते हैं, हम कैपिटल को कुछ नहीं कर सकते, कैपिटल शॉर्ट रन में क्या है, कांस्टेंट है। लेकिन लॉन्ग रन के अंदर अगर हमें आउटपुट बढ़ाना है तो हम हमारे सारे फैक्टर्स को इंक्रीज कर सकते हैं, हम लेबर को भी इंक्रीज करेंगे और हम हमारी कैपिटल को भी इंक्रीज करेंगे। समझ में आ गया? शॉर्ट रन वाले को बोला जाता है कांस्टेंट स्केल ऑफ आउटपुट। इसका मतलब है शॉर्ट रन इतना छोटा पीरियड है, एक साल तक का पीरियड है कि इसमें हम हमारे बिजनेस के स्केल को नहीं बदल सकते। स्केल मतलब अगर आपका बिजनेस स्मॉल स्केल है तो एक साल के अंदर वो स्मॉल स्केल ही रहेगा, आप एक स्मॉल स्केल छोटे बिजनेस को लार्ज स्केल बिजनेस नहीं बना सकते। तो कांस्टेंट स्केल ऑफ आउटपुट है। लेकिन लॉन्ग रन के अंदर आप अपने छोटे से बिजनेस को, स्मॉल स्केल बिजनेस को एक लार्ज स्केल बिजनेस भी बना सकते हो लंबे समय के अंदर, मशीनरी वगैरह बढ़ा के। तो इसे हम बोलते हैं variable scale of output. Type of returns की बात करें, इसे बोलते हैं Returns to a factor, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा आउटपुट इंक्रीज हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से हो रहा है, लेबर की वजह से, क्योंकि हमने लेबर इंक्रीज करी है। फिक्स फैक्टर्स कांस्टेंट है। लेकिन इसे बोला जाता है रिटर्न्स टू स्केल, क्योंकि आउटपुट इंक्रीज हो रहा है लेबर की वजह से भी और कैपिटल की वजह से भी। तो हम लोगों ने कहीं ना कहीं शायद एक स्मॉल स्केल बिजनेस को क्या बना दिया है, एक लार्ज स्केल बिजनेस बना दिया है। तो ये लास्ट वाली दो बातें इंपॉर्टेंट है। इसे कहते हैं कांस्टेंट स्केल ऑफ आउटपुट, ये है वेरिएबल स्केल ऑफ आउटपुट, ये है Returns to a factor, इसे बोलते हैं रिटर्न्स टू स्केल।
हमारे कोर्स के अंदर हमें हमेशा क्या पढ़ना है? Short run production function. Long run production function ना हमें इलेवेंथ में पढ़ना है, ना हमें ट्वेल्थ में पढ़ना है। चमक गया अच्छे से? अब देखो आगे हम लोग बात करते हैं टोटल प्रोडक्ट, मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट। प्यार से इसे हम लोग क्या बोलेंगे? TP, MP and AP। बहुत आराम से समझना, शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं। सबसे पहले यूनिट्स ऑफ लैंड, यहाँ पर हम मशीन की जगह पर लैंड ले रहे हैं, कुछ भी ले सकते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं? के से डिनोट करते हैं। यूनिट्स ऑफ लेबर, ये हमारा वेरिएबल फैक्टर है। शॉर्ट रन के अंदर जो लैंड है वो क्या है हमारा? फिक्स्ड फैक्टर है, हम लोगों ने पढ़ा था। और जो लेबर है वो क्या है हमारा? वेरिएबल फैक्टर है। अब भाई अगर हम लैंड और लेबर को यूज करेंगे तो हम क्या जनरेट करेंगे? आउटपुट जनरेट करेंगे। आउटपुट को हम लोग क्या बोलते हैं? Total product. क्या कहते हैं? Total product. तो हमने एक लैंड और एक लेबर यूज करी तो हम आउटपुट जनरेट कर रहे हैं 50 यूनिट्स। मान लो ये पेन है, इस पेन की 50 यूनिट्स बना दी, 50 पेन बना दिए ऐसे। एक लैंड और दो लेबर यूज कर रहे हैं तो 90 पेन जनरेट कर रहे हैं। एक पेन और तीन लेबर यूज कर रहे हैं तो 120 पेन्स जनरेट कर रहे हैं। एक पेन और 4 लेबर यूज कर रहे हैं तो 140 पेन्स जनरेट कर रहे हैं। तो ये क्या है हमारे पास में? टोटल प्रोडक्ट है कि भाई इतनी लैंड, लैंड तो कांस्टेंट है, और इतनी लेबर को यूज करके हम टोटल कितना प्रोडक्ट जनरेट कर पा रहे हैं। वन लैंड है और 6 लेबर को यूज करके हम 150 पैन बना पा रहे हैं, मतलब टोटल इतना आउटपुट हम जनरेट कर पा रहे हैं। ये क्या है? टोटल प्रोडक्ट है। समझ में आया? मार्जिनल प्रोडक्ट का मतलब होता है, देखो लैंड तो कांस्टेंट है, अगर हम एक एक्स्ट्रा लेबर यूज कर रहे हैं तो उसकी वजह से हमारे टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आ रहा है उसे बोला जाता है मार्जिनल प्रोडक्ट। कि अगर हम एक एक्स्ट्रा लेबर यूज कर रहे हैं तो उसकी वजह से हमारे टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आ रहा है, that is marginal product. देखो मार्जिनल कभी भी फर्स्ट पे नहीं निकलता, ठीक है, तो फर्स्ट पर हम डैश कर देते हैं। मैंने कहा अब हमारा टोटल प्रोडक्ट कितना है? 90। इससे पहले हमारा टोटल प्रोडक्ट कितना था? 50 था। तो हमारे टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आया? 90 माइनस 50, ऊपर वाले को माइनस कर दो 40। ये क्या है? मार्जिनल प्रोडक्ट है। मैंने कहा अब हमारा टोटल प्रोडक्ट 120 है, उससे पहले 90 था, टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आया? 30। तो ये 30 क्या है? मार्जिनल प्रोडक्ट है। फिर 140 में से 120 गया, 20 क्या है? Marginal product. 150 में से 140 गया, 10 मार्जिनल प्रोडक्ट। 150 में से 150 गया 0, और 147 में से अगर 150 जाएगा तो माइनस का 3 आएगा क्योंकि 150 बड़ा है। तो मार्जिनल प्रोडक्ट का मतलब है कि अगर हम एक एक्स्ट्रा लेबर यूज कर रहे हैं तो उसकी वजह से हमारे टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आ रहा है। और मार्जिनल प्रोडक्ट का बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, मार्जिनल प्रोडक्ट निकालना है आपको एन का, एन मतलब जिस भी लेवल का आपको निकालना है।
Is equal to total product ले लो आप उस लेवल का, उसमें से टोटल प्रोडक्ट माइनस कर दो आप एन माइनस वन का। मैम इस बात का मतलब क्या हुआ, बहुत आराम से समझना। मैंने कहा मुझे मार्जिनल प्रोडक्ट निकालना है जब हम पाँच लेबर यूज कर रहे हैं, ठीक बात है, लैंड तो कांस्टेंट है, तो मार्जिनल प्रोडक्ट निकालना है जब हम एन क्या लेंगे, जब हम पाँच लेबर यूज कर रहे हैं। एन की जगह पर क्या आ गया, फाइव, तो हम टोटल प्रोडक्ट लेंगे एन, टोटल प्रोडक्ट लेंगे किसका, एन मतलब क्या हो गया फाइव, और उसमें से माइनस कर दो total product N minus one, N क्या है five, five minus one, N का मतलब है जिस लेवल का आप निकाल रहे हो, सिंपल। तो मार्जिनल प्रोडक्ट हमें फिफ्थ का निकालना है, टोटल प्रोडक्ट ले लेंगे फिफ्थ का, और ये कितना आया टोटल प्रोडक्ट फाइव माइनस वन मतलब फोर। इसका सिंपल सा मतलब है अगर हमें मार्जिनल प्रोडक्ट फिफ्थ वाले का निकालना है तो टोटल प्रोडक्ट ले लो फिफ्थ वाले का, फिफ्थ वाले का टोटल प्रोडक्ट कितना है वन फिफ्टी है, और उसमें से माइनस कर दो टोटल प्रोडक्ट फोर्थ वाले का, फोर्थ वाला मतलब इससे जस्ट पहले वाला वन फोर्टी, तो ये कितना आ रहा है टेन आ रहा है। सी देखो ये हमारे पास में टेन आ गया। मतलब ये तो फॉर्मूला है, घुमा फिरा के लिखा क्या है कि जिस भी लेवल का आपको मार्जिनल प्रोडक्ट निकालना है उस लेवल का टोटल प्रोडक्ट लो और उससे जस्ट पहले वाले का टोटल प्रोडक्ट उसमें से क्या कर दो, माइनस कर दो। वही लिखा है ना, जिस लेवल का टोटल प्रोडक्ट है वो लो और n minus one मतलब फाइव माइनस वन क्या आएगा, जस्ट पहले वाला आएगा फोर्थ, उसका वाला टोटल प्रोडक्ट आपको क्या करना है, माइनस करना है। फॉर एग्जाम्पल सेवेंथ वाले का लेना है तो सेवेंथ वाले का टोटल प्रोडक्ट लो, कितना है वन फोर्टी सेवन है, और उससे जस्ट पहले वाले का टोटल प्रोडक्ट ले लो, कितना है वन फिफ्टी है, कितना आएगा माइनस का थ्री, ये आ गया हमारे पास में marginal product. Easy peasy. Same इसी तरह से होता है एवरेज प्रोडक्ट। एवरेज प्रोडक्ट को एपी से डिनोट करते हैं। टोटल प्रोडक्ट को अगर आप लेबर से डिवाइड कर दोगे तो हमें पता चल जाएगा कि एक लेबर कितना आउटपुट प्रोड्यूस कर सकती है। अगर आप इस टोटल प्रोडक्ट को लेबर से डिवाइड कर दोगे तो आपको पता चलेगा कि जो एक लेबर है ना वो कितना आउटपुट जनरेट कर रही है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा टोटल प्रोडक्ट हो रहा है फिफ्टी, एक लेबर से डिवाइड करा मतलब एक लेबर पचास यूनिट्स बना रही है। मैंने कहा टोटल आउटपुट है नाइन्टी और कितनी लेबर है, दो लेबर है, तो टू से डिवाइड कर दिया मतलब एक लेबर जो है वो फोर्टी फाइव यूनिट्स बना रही होगी। फिर है टोटल प्रोडक्ट है वन ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करा तो एक लेबर कितने बना रही होगी, फोर्टी यूनिट्स बना रही है। फिर वन फोर्टी को अगर हमने फोर से डिवाइड करा तो फोर वन ज़ा फोर, टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फिर टू बचा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, एक लेबर थर्टी फाइव यूनिट्स बना रही है। Then वन फिफ्टी को फाइव से करा तो एक लेबर थर्टी यूनिट्स बना रही है। Then one fifty को हम लोगों ने सिक्स से करा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, एक लेबर ट्वेंटी फाइव यूनिट्स बना रही है। और फिर वन फोर्टी सेवन को हम लोगों ने सेवन से करा, सेवन वन ज़ा सेवन, टू ज़ा फोर्टीन, सेवन वन ज़ा सेवन, एक लेबर जो है वो ट्वेंटी वन यूनिट्स बना रही है। समझ में आया? तो टोटल प्रोडक्ट ये रहा, मार्जिनल प्रोडक्ट चेंज है, जिस लेवल का मार्जिनल प्रोडक्ट निकालना है उस लेवल के टीपी में से जस्ट ऊपर वाले का टीपी माइनस कर दो। एवरेज प्रोडक्ट का सिंपल सा फॉर्मूला है total product upon units of labour, तो पता चल जाएगा ऑन एन एवरेज कि एक लेबर कितने यूनिट्स बना रही है। क्लियर हो गया?
वही यहाँ पर लिखा है टोटल प्रोडक्ट क्या होता है। It is the sum total of output produced by all the units of a variable factor along with some constant amount of fixed factors used in the process of production. इसका मतलब है हमारी सारी की सारी वेरिएबल फैक्टर्स को यूज करके, उसके साथ में कुछ फिक्स फैक्टर्स भी हैं उन्हें यूज करके प्रोड्यूसर टोटल कितना आउटपुट जनरेट कर रहा है उसे बोला जाता है टोटल प्रोडक्ट। फॉर एग्जाम्पल इस लेवल का, इसका मतलब है टोटल लेबर कितनी है, 3 है, और फिक्स फैक्टर्स कितने हैं, 1 है, उसे यूज करके टोटल कितना आउटपुट जनरेट करा गया है, 120 यूनिट्स। ये 120 क्या है, टोटल प्रोडक्ट है। सम टोटल ऑफ आउटपुट जो प्रोड्यूसर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं सारी वेरिएबल फैक्टर्स और उसके साथ में कुछ कांस्टेंट फिक्स फैक्टर्स को यूज करके, और इसी को बोला जाता है total returns to a variable factor. क्या कहते हैं, total returns to a variable factor. अब इसका एक फॉर्मूला और है, क्या फॉर्मूला है मैम? इसका फॉर्मूला है, अगर आपको टोटल प्रोडक्ट निकालना है तो आप मार्जिनल प्रोडक्ट का सम कर दो। ये जो साइन होता है इसको हम समेशन बोलते हैं, सिग्मा भी बोलते हैं। मार्जिनल प्रोडक्ट का क्या कर दो, सम कर दो। टोटल प्रोडक्ट निकालना है तो सारे के सारे एमपी का सम कर दो। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा मान लो मुझे टोटल प्रोडक्ट निकालना है ये वाला, ये 150 मुझे निकालना है, मान लो ये गिवन नहीं है 150, तो मैं क्या करूंगी, फिफ्थ वाले तक का हमें टोटल प्रोडक्ट निकालना है तो फिफ्थ तक के सारों का मार्जिनल प्रोडक्ट का मैं क्या कर दूंगी, सम कर दूंगी। समझ में आ गया? ये 150 अगर मुझे निकालना है फिफ्थ वाले तक का, तो फिफ्थ वाले तक के सारे मार्जिनल प्रोडक्ट का सम कर दो। 40 और 30 कितना हो गया, 70 हो गया। 70 और 20 कितना हो गया, अ, 40, 50, 60, 70 हो गया, 80, 90, और ये कितना आ रहा है हमारे पास में, 1 सेकेंड। अच्छा एक गड़बड़ है यहाँ पर, ये ऊपर 50 भी आएगा हमारे पास में, ठीक है ना, ये 50 भी आएगा क्योंकि इससे ऊपर कुछ नहीं था, तो क्या था हमारे पास में, 0 था। तो हम लोगों ने हमेशा हम मार्जिनल प्रोडक्ट निकालने के लिए ऊपर वाले को माइनस करते हैं, तो इससे कुछ नहीं था ऊपर, तो मैंने यहाँ पर 50 लिख दिया। समझ में आ गया? मान लो यहाँ पर 0 है तो 50 में से 0 गया, ये 50 आ गया। तो मुझे ये 150 निकालना है, वो कैसे निकालूंगी, यहाँ तक के सारे एमपी का सम कर दो, तो 50 40 90 10 11 12 120 30 40 140 और 10 150। समझ में आ गया? तो अगर टोटल प्रोडक्ट निकालना है तो सारे के सारे मार्जिनल प्रोडक्ट का क्या करेंगे, सम करेंगे। मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, it refers to change in total product when one more unit of variable factor is used. अगर हम एक और वेरिएबल फैक्टर यूज कर रहे हैं, फिक्स फैक्टर्स तो कांस्टेंट है, अगर हम एक एक्स्ट्रा लेबर को यूज कर रहे हैं तो उसकी वजह से हमारे टोटल प्रोडक्ट में कितना चेंज आ रहा है, वो क्या है, मार्जिनल प्रोडक्ट। फॉर्मूला मैंने बताया था, मार्जिनल प्रोडक्ट अगर आपको एन का निकालना है तो टोटल प्रोडक्ट ले लो एन का, उसमें से टोटल प्रोडक्ट माइनस कर देना एन माइनस वन, मतलब जस्ट पहले वाले का टोटल प्रोडक्ट माइनस कर दो। और एवरेज प्रोडक्ट का मतलब है output per unit of variable factor. जब हम टोटल प्रोडक्ट को लेबर से डिवाइड कर देते हैं तो हमें पता चल जाता है output per unit of variable factor कि हमारी एक लेबर कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस कर रही है, वो क्या है हमारे पास में, एवरेज प्रोडक्ट। इजी पीजी है, समझ में आ गया अच्छे से।
अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रपोर्शंस। इसी को हम Returns to a Factor भी बोलते हैं, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रपोर्शंस। ये एक बार मैं एक काम करती हूँ, ऐसे ही समझा दूं, उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। एक बार इसको मैं ऐसे ही एक्सप्लेन कर देती हूँ। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रपोर्शंस क्या कहता है? ये सिंपल सा कहता है कि हमारे फिक्स फैक्टर्स तो कांस्टेंट है, जैसे जैसे हम वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ाते जा रहे हैं, आप नोटिस करोगे कि शुरुआत के अंदर आपका ये जो मार्जिनल प्रोडक्ट है, वो मार्जिनल प्रोडक्ट क्या हो रहा है हमारे पास में, मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा क्या हो रहा है, सबसे पहले इंक्रीज हुआ, यानी कि ये 50 था, 50 था सबसे पहले, जीरो से ये 50 हुआ, इंक्रीज हुआ। Then ये धीरे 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 क्या होने लग गया है, डिक्रीज होने लग गया है, 50 से 40, then 30, then 20, then 10, फिर ये जीरो हो गया और फिर ये क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। मतलब सिंपल सा लिखा है, शुरुआत में हमारा जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा, जैसे 50 है डायरेक्टली इंक्रीज हुआ। उसके बाद में हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होने लग गया, डिक्रीज होने लग गया, 50, 40, 30, 20, 10, 0। उसके बाद में ये जीरो हो गया और फाइनली ये क्या हो गया है, नेगेटिव हो गया है। यही क्या कहता है हमारा law of variable proportions. Law of variable proportion state that as more and more of the variable factor is combined with the some fixed factors, जैसे जैसे हम वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ाते जाते हैं, लेबर बढ़ाते जा रहे हैं, फिक्स फैक्टर्स हमारे कांस्टेंट हैं, marginal product of the variable factor में इनिशियली राइज, शुरुआत में हमारा जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। सीधा वो कितना था, 50 था, ठीक है। But eventually a situation must come when marginal product of the variable factor starts declining. फिर हमारा जो मार्जिनल प्रोडक्ट है, लगता है सारे एरोप्लेन मेरी छत से ही जाएंगे आज, एक सेकंड चल जान दो उसको। एक्चुअली ये फाइटर प्लेन्स है, इनका कुछ होता है, प्रैक्टिस वगैरह होती है, ठीक है। तो मार्जिनल प्रोडक्ट पहले क्या होगा, इंक्रीज होगा, उसके बाद में मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होगा, डिक्रीज होगा। और एक ऐसी स्टेज भी आ सकती है कि ये मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा जीरो हो जाए, जो पीछे हम लोगों ने देखा था, और जीरो होके ये मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा नेगेटिव भी हो सकता है। समझ में आ गया? लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शंस कहता है कि हमारे फिक्स फैक्टर्स तो कांस्टेंट है, हम हमारे वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ाते जा रहे हैं, तो शुरुआत में तो मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा इंक्रीज होगा, उसके बाद में मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा डिक्रीज होगा। इनफैक्ट एक स्टेज ऐसी भी आ सकती है कि मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा जीरो होके नेगेटिव भी हो जाए, और इसी का दूसरा नाम है law of diminishing marginal product. क्या कहते हैं? Law of diminishing marginal product. समझ में आया? अब इसका मतलब क्या है? देखो मैंने कहा शुरुआत में हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, इंक्रीज होता है। शुरुआत में हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट इंक्रीज होता है, इस बात का मतलब है शुरुआत में जो हमारा टोटल प्रोडक्ट है वो इंक्रीज होगा, टोटल प्रोडक्ट हमेशा इंक्रीज होगा, लेकिन शुरुआत में हमारा टोटल प्रोडक्ट कैसे इंक्रीज होगा? इंक्रीजिंग रेट से। एक काम करते हैं, इसे टेबल के थ्रू मैं समझाती हूँ, एक बार इस टेबल के थ्रू मैं समझाती हूँ। जैसे मैंने कहा ये यूनिट्स ऑफ लैंड है, ये क्या है हमारी कैपिटल है। कैपिटल को हम किससे डिनोट करते हैं? के से डिनोट करते हैं। ये क्या है? कांस्टेंट है। लेबर हमारी इंक्रीज होती जा रही है, लेबर क्या है हमारा? वेरिएबल फैक्टर है। कौन सा फैक्टर है? वेरिएबल फैक्टर है। तो मैंने क्या कहा, शुरुआती के अंदर तो हमारा जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वो क्या होगा? इंक्रीज होगा। तो आप मार्जिनल प्रोडक्ट को देखो, टू थ्री फोर इंक्रीज हुआ है। शुरुआत में मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा क्या हुआ? इंक्रीज हुआ। फिर मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा डिक्रीज होने लग जाएगा। आप देखो four three two one zero, marginal product क्या हो गया? डिक्रीज हो गया। फिर मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा जीरो हो गया, then ultimately marginal product हमारा क्या हो गया? नेगेटिव हो गया। अब देखो इसका मतलब है, अगर आप टोटल प्रोडक्ट को गौर से देख रहे हो, टोटल प्रोडक्ट पहले टू था, then क्या हो गया? फाइव हो गया। मतलब कितने से इंक्रीज हुआ? टू से फाइव हो गया। फाइव में से टू गया तो कितना आ रहा है? थ्री आ रहा है। थ्री से इंक्रीज हुआ, फिर फाइव से नाइन हो गया, मतलब नाइन में से फाइव गया कितना आ रहा है? फोर आ रहा है। फिर नाइन से ट्वेल्व हुआ, कितना आ रहा है हमारे पास में डिफरेंस? थ्री आ रहा है। फिर ट्वेल्व से फोर्टीन हुआ, मतलब दो से इंक्रीज हुआ। फिर फोर्टीन से फिफ्टीन हुआ, एक से इंक्रीज हुआ। फिर फिफ्टीन से फिफ्टीन ही हुआ, मतलब जीरो से इंक्रीज हो रहा है। फिर फिफ्टीन से फोर्टीन हो गया, मतलब माइनस वन हो गया। इस बात का मतलब क्या है, ये जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं ये क्या है? डिफरेंसेस है। अगर आप डिफरेंसेस देखो तो पहले डिफरेंस थ्री था, फिर डिफरेंस फोर था, मतलब शुरुआत के अंदर जो डिफरेंस है वो डिफरेंस इंक्रीज हो रहा है। पहले टोटल प्रोडक्ट तीन से इंक्रीज हुआ, फिर टोटल प्रोडक्ट हमारा फोर से इंक्रीज हुआ, मतलब कहीं ना कहीं शुरुआत के अंदर हमारा जो टोटल प्रोडक्ट है वो स्पीड से इंक्रीज हो रहा है। शुरुआत के अंदर जो हमारा टोटल प्रोडक्ट है वो क्या हो रहा है? इंक्रीज तो हो रहा है। कैसे इंक्रीज हो रहा है? स्पीड से इंक्रीज हो रहा है। इसे बोला जाता है कि टीपी इंक्रीजेस, टीपी इंक्रीज हो रहा है at increasing rate, at increasing rate. इसका मतलब है टीपी इंक्रीज तो हो रहा है टू फाइव नाइन, लेकिन ये जो डिफरेंस है ये डिफरेंस बढ़ रहा है, डिफरेंस थ्री से फोर हो गया, मतलब टीपी इंक्रीज हो रहा है कौन सी रेट से? इंक्रीजिंग रेट से। डिफरेंस बढ़ रहा है, इसका मतलब इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। फिर देखो टीपी नाइन ट्वेल्व फोर्टीन फिफ्टीन अभी भी इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन ये डिफरेंस कम होने लग गया, three two one zero difference कम हो गया, मतलब टीपी की जो इंक्रीज होने की स्पीड है वो स्पीड कम हो गई, मतलब टीपी अभी भी इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन कौन सी रेट से? एट डिक्रीजिंग रेट। कौन सी रेट से? एट डिक्रीजिंग रेट। समझ में आ गया? Then TP हमारा क्या हो गया है? कांस्टेंट हो गया है। उसके बाद में टीपी हमारा क्या हो गया है? डिक्रीज होने लग गया। मतलब जब एमपी हमारा इंक्रीज हो रहा है, जब एमपी हमारा इंक्रीज हो रहा है, देखा जाए जो मैंने आपको डिफरेंस निकाल के बताया है यहाँ पर, ये डिफरेंस क्या है हमारा, ये डिफरेंस क्या है, ये डिफरेंस हमारा एमपी ही है। तो शुरुआत के अंदर एमपी हमारा इंक्रीज हो रहा है, और जब एमपी इंक्रीज हो रहा है तो टीपी हमारा इंक्रीज भी हो रहा है और कौन सी रेट से इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, कि डिफरेंस बढ़ता जा रहा है। उसके बाद में एमपी हमारा क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। जब एमपी हमारा डिक्रीज हो रहा है तो भी हमारा टीपी इंक्रीज तो हो रहा है 9, 12, 14, 15, 15, लेकिन कौन सी रेट से इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीजिंग रेट, यानी कि धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। फिर जब एमपी हमारा जीरो है उस वक्त टीपी हमारा मैक्सिमम है, आप देख लो टीपी अपने मैक्सिमम लेवल पर है, 15 सबसे बड़ा है। और जैसे ही एमपी हमारा नेगेटिव हो जाता है, जो टीपी अभी तक हमारा इंक्रीज हो रहा था वो टीपी क्या होने लग गया, 15 से 14 पर आ गया, यानी कि डिक्रीज होने लग गया। This is law of variable proportions. वही लिखा है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रपोर्शन, वही कहता है कि शुरुआत में मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होगा, इंक्रीज होगा। इसका मतलब total product increases at increasing rate, कि टोटल प्रोडक्ट इंक्रीज हो रहा है और उसका डिफरेंस भी बढ़ रहा है, मतलब टोटल प्रोडक्ट इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से। Then हमारी सिचुएशन आएगी कि मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होगा, डिक्रीज होगा। इस सिचुएशन में भी टोटल आउटपुट इंक्रीज होगा, लेकिन कौन सी रेट से इंक्रीज होगा, डिमिनिशिंग रेट से। फिर एमपी हमारा जीरो हो गया, then MP हमारा नेगेटिव हो जाएगा। दूसरा नाम है law of diminishing marginal product. अब ये लॉ कब हमारा चलेगा, इसके अजम्पशंस क्या है, मतलब कब कब हमारा ये लॉ फॉलो होगा। तो ratio in which factors are combined can be changed, वो फैक्टर रेशियो चेंज होना चाहिए। और हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं, शॉर्ट रन के अंदर वैसे भी हमारा फैक्टर रेशियो क्या होता है, चेंज होता है। आप देख सकते हो अभी फैक्टर रेशियो क्या है, वन रेशियो वन है, है ना, वन कैपिटल वन लेबर। अब फैक्टर रेशियो वन रेशियो टू हो गया, अब फैक्टर रेशियो वन रेशियो थ्री हो गया, तो ये फैक्टर रेशियो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। Units of variable factor are homogeneous, जो हम वेरिएबल फैक्टर्स यहाँ पर यूज कर रहे हैं, लेबर है, वो सारी की सारी लेबर आपस में कैसी है, होमोजीनियस है, मतलब वो सारी की सारी लेबर क्या है, एकदम सिमिलर है, बराबर एफिशिएंट है। ऐसा नहीं है कि कोई लेबर ज़्यादा अच्छी है कोई कम अच्छी है, सारी बराबर है। और टेक्नोलॉजी हमारी कैसी रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। इन तीन सिचुएशंस के अंदर हमारा ये लॉ क्या होता है, फॉलो होता है। रेशियो बदलना चाहिए, मैंने दिखा दिया। सारी की सारी लेबर कैसी होनी चाहिए, होमोजीनियस, बराबर एफिशिएंट, और टेक्नोलॉजी कैसी रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। अब ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया, इसे मैं चाहूँ तो एक बार इरेज कर देती हूँ। क्या क्या समझाया मैंने कि शुरुआत के अंदर मार्जिनल प्रोडक्ट 2 3 4 क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। उसके बाद में मार्जिनल प्रोडक्ट 4 3 2 1 0, मार्जिनल प्रोडक्ट क्या हो गया है हमारा, डिक्रीज हो गया है। फिर मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा क्या है, जीरो है। और फिर मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा क्या हो गया है, नेगेटिव हो गया है। और शुरुआत के अंदर हमारा जो टीपी है वो इंक्रीज हो रहा है, पहले 3 के गैप से इंक्रीज हुआ, फिर 4 के गैप से इंक्रीज हुआ, तो टीपी हमारा इंक्रीज हो रहा है, वो भी कौन सी रेट से, इंक्रीजिंग रेट से। जब एमपी इंक्रीज होगा तो टीपी इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से। फिर हमारा टीपी इंक्रीज हो रहा है, देखो गैप कितना हो गया, three, then two, then one, then zero. Again हमारा टीपी इंक्रीज तो हो रहा है, नाइन से फिफ्टीन पर आ गया, लेकिन कौन सी रेट से इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। उसके बाद में जब एमपी जीरो है तो टीपी अपने मैक्सिमम पर है, और जैसे ही एमपी नेगेटिव हुआ टीपी हमारा क्या हो गया, डिक्रीज होने लग गया। मतलब पहले वाले हैं इंक्रीजिंग रिटर्न्स, इसे बोला जाता है डिमिनिशिंग रिटर्न्स क्योंकि हमारा एमपी डिक्रीज हो रहा है, और लास्ट वाला आ जाता है नेगेटिव रिटर्न्स। समझ में आया? लिखा हुआ क्या है, when more and more units of labour are used, MP जो है वो थर्ड यूनिट तक देख लो हमारा एमपी इंक्रीज हुआ है। In this situation TP increases at an increasing rate. आप शुरुआत में देख लो एमपी हमारा थर्ड यूनिट ऑफ लेबर जब हम यूज कर रहे हैं तब तक हमारा एमपी टू थ्री फोर इंक्रीज हुआ है। इस सिचुएशन में टीपी इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से, तो ये जो स्टेज है इस स्टेज को बोला जाता है इंक्रीजिंग रिटर्न्स। क्या बोलते हैं? इंक्रीजिंग रिटर्न्स। याद रहेगी पहली स्टेज। उसके बाद में लिखा है जैसे ही हम फोर्थ यूनिट लेबर की यूज करने लगेंगे एमपी हमारा डिक्रीज होने लग जाएगा। अब टीपी हमारा इंक्रीज हो रहा है डिक्रीजिंग रेट से, जिसे हम डिमिनिशिंग रेट भी बोलते हैं। तो देखो एमपी हमारा डिक्रीज होने लग गया फोर थ्री टू वन जीरो, तो इस स्टेज को बोला जाता है डिक्रीजिंग रिटर्न्स या फिर diminishing returns. Diminishing, diminishing returns क्या बोलते हैं? डिमिनिशिंग रिटर्न्स, कि हमारे रिटर्न्स कम होने लग गए। और फिर टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम कब है हमारा, जब मार्जिनल प्रोडक्ट क्या है हमारा जीरो है, और जैसे ही हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट नेगेटिव हो जाता है, ये देखो नेगेटिव हो गया, तो टीपी हमारा फिफ्टीन से फोर्टीन, टीपी क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। इस लास्ट स्टेज को बोला जाता है नेगेटिव रिटर्न्स। क्या कहते हैं? Negative returns. इजी पीजी है, समझ में आ गया अच्छे से। अब देखो इसे हम प्रेजेंट किस तरह से करेंगे, बहुत आराम से बहुत प्यार से देखना। दो हम यहाँ पर ग्राफ बना रहे हैं, एक्स एक्सेस वाई एक्सेस। ऊपर वाले पर हम टीपी शो कर रहे हैं, टोटल प्रोडक्ट, ठीक है, और नीचे वाले पर हम क्या शो कर रहे हैं, मार्जिनल प्रोडक्ट शो कर रहे हैं, एमपी शो कर रहे हैं। ठीक बात हो गई। अब देखो सबसे पहले हमें लेबर तो लेबर लैंड तो हमारा कांस्टेंट है, लेबर क्या है हमारा वेरिएबल फैक्टर है। तो लेबर हमारी कितनी है, वन से कितनी हुई है लेबर हमारी, एट हुई है, तो हम लेबर लिख देते हैं। ऊपर भी ले लो, एक्स एक्सेस पर हमें लेबर लिखनी है, ठीक है, one two three four five six seven eight, और इधर भी एक्स एक्सेस पर labour one two three four five six seven eight, ये हम लोगों ने लेबर ले ली। उसके बाद में टोटल प्रोडक्ट हमारा मैक्सिमम गया है फिफ्टीन तक का, तो हम लोगों को ऊपर वाले पर टोटल प्रोडक्ट शो करना है, टू टू के गैप से दिखा देते हैं, टू Four, six, eight, ten, twelve, fourteen और एक काम करो ये हो गया सिक्सटीन, ठीक है, टू टू के गैप से दिखा दिया। मार्जिनल प्रोडक्ट जो है वो मैक्सिमम हमारा फोर गया था, तो मार्जिनल प्रोडक्ट एक काम करो फोर तक का दिखा दो, तो ये हो गया वन टू थ्री फोर, ठीक बात हो गई। अब ये बनाने से पहले मैं एक चीज आपको समझा देती हूँ। देखो इको के अंदर क्या होता है, फिर से इरेज करते हैं। इको के अंदर कोई चीज अगर इंक्रीज होती है तो कर्व हमेशा ऊपर की तरफ जाता है। मान लो ये टोटल प्रोडक्ट ऐसा होता, मान लो ये टोटल प्रोडक्ट होता दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, इस तरह से होता। तो अगर हर बार आप डिफरेंस निकाल रहे हो, डिफरेंस कितने का आएगा, टेन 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 का आएगा, मतलब टीपी इंक्रीज हो रहा है वो भी बराबर के गैप से। इस सिचुएशन में हमारा कर्व ऐसे बनता है। मतलब मान लो अगर ये टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी होता, हर बार दस दस के गैप से बढ़ रहा है, बराबर गैप से बढ़ रहा है, तो टीपी हमारा इंक्रीज हो रहा है कैसे, कॉन्स्टेंटली, तो कर्व हमारा इस तरह से बनता है। लेकिन अभी जो हमारी सिचुएशन है, हमारा टीपी कैसे इंक्रीज हो रहा है, शुरुआत में इंक्रीजिंग रेट से, मतलब ये जो डिफरेंस है वो डिफरेंस क्या हो रहा है हमारा, बढ़ता जा रहा है। तो जब इको में कोई चीज इंक्रीज होती है कॉन्स्टेंटली तो कर्व ऐसे बनता है। जब कोई चीज इंक्रीज हो रही है इंक्रीजिंग रेट से, कि डिफरेंस बढ़ता जा रहा है, तो कर्व इस तरह से बढ़ता है। यानी कि ये जो कर्व है ये आगे जाता है हमारा, वो भी गर्दन उठा के ऊपर जा रहा है, वो भी कैसे, गर्दन उठाकर। जब कोई चीज कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हो रही है स्ट्रेट बनेगा, जब कोई चीज इंक्रीज होती है इंक्रीजिंग रेट से, डिफरेंस बढ़ता जा रहा है, तो हम कर्व कैसे बनाएंगे, गर्दन उठा हुआ। उसके बाद में भी टीपी हमारा इंक्रीज हो रहा है लेकिन डिफरेंस हमारा three two one zero difference कम होता जा रहा है, तो इंक्रीज हो रहा है लेकिन कैसे इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीजिंग रेट से, तो भी कर्व ऊपर जाएगा, लेकिन कैसे जाएगा, इस तरह से ऊपर जाता है गर्दन झुकाकर। तो कोई चीज कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हो रही है ऐसे, कोई चीज इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रही है तो गर्दन उठाकर, कोई चीज डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रही है तो कैसे जाएगा, गर्दन झुकाकर। इस चीज को हमेशा हमें दिमाग में रखना है। अब देखो प्लॉट करते हैं। सबसे पहले मार्जिनल प्रोडक्ट की बात करते हैं। मार्जिनल प्रोडक्ट कर देते हैं एक लेबर, तो मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है हमारे पास में, दो है। एक लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट दो है, लेबर एक नीचे है लेबर, मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, दो है। इस तरह से कि एक लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, दो है, ये यहाँ पर आएगा। इस तरह से हमें प्लॉट करना है। तो देखो हमारे पास में एक लेबर है और मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है हमारे पास में, एक लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना हो गया, दो हो गया। फिर है एक, अ, दो लेबर है, मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, थ्री है, देन फोर होगा। दो लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, थ्री, दो लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, थ्री है। फिर तीन लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, फोर है।
उसके बाद में हमारे पास में चार लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट अब क्या है, थ्री है, चार लेबर है, मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, थ्री है, यहाँ आएगा। फिर पांच लेबर है, यहाँ से मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, टू है। ये लाइन हमें नहीं बनानी, मैं सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए बना रही हूँ। उसके बाद में छह लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट कितना है, वन है, आप चेक कर सकते हो, छह लेबर मार्जिनल प्रोडक्ट वन। फिर सेवन लेबर्स है, मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो है, सेवन लेबर्स मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो, और उसके बाद में एट लेबर्स हम यूज कर रहे हैं, लेकिन मार्जिनल प्रोडक्ट हमारे पास में कितना है, माइनस का वन है। तो माइनस वाला हम कैसे शो करते हैं, जैसे हमने ऊपर पॉजिटिव शो करे हैं वैसे ही नीचे की तरफ बना दो माइनस का वन, तो ये हमारा आ जाएगा कि एट लेबर्स मार्जिनल प्रोडक्ट नीचे की तरफ माइनस का वन। समझ में आ गया। अब अगर आप इसको प्लॉट करोगे तो पहले एमपी ऊपर गया मतलब इंक्रीज हुआ, देन एमपी क्या होने लग गया हमारा, डिक्रीज होने लग गया, देन एमपी जीरो होके क्या हो गया है, नेगेटिव हो गया है, ये आ गया मार्जिनल प्रोडक्ट। हम लोगों ने पीछे भी यही देखा था, पहले एमपी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, देन क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, देन जीरो हो गया इस पॉइंट पर, और फाइनली एमपी क्या हो गया है हमारा, नेगेटिव हो गया। समझ में आ गया। अब हम टीपी शो करते हैं। पहले टीपी कितना था हमारे पास में, टू था, कितना था, टू था। तो जब हम एक लेबर यूज कर रहे हैं तो टीपी कितना आ रहा है, टू आ रहा है। उसके बाद में जब हम दो लेबर यूज कर रहे हैं टीपी कितना है, फाइव है। दो लेबर यूज कर रहे हैं तो फाइव, फोर और सिक्स के बीच में आ गया। देन हमारे पास में कितना है, नाइन है, देन ट्वेल्व है। थ्री लेबर यूज कर रहे हैं कितना है, नाइन है, यहाँ आएगा। फोर लेबर यूज कर रहे हैं तो कितना आ रहा है हमारे पास में, ट्वेल्व, फिर फोर्टीन। तो फोर लेबर यूज कर रहे हैं ट्वेल्व यहाँ आएगा। फाइव लेबर यूज कर रहे हैं कितना आएगा, फोर्टीन आएगा। देन हम fifteen, fifteen, fourteen, then six labours use कर रहे हैं कितना है, फिफ्टीन है, तो फोर्टीन और सिक्सटीन के बीच में। सेवन लेबर्स पे भी कितना है, फिफ्टीन है, और एट्थ लेबर पर ये कितना हो गया हमारे पास में, अगेन डिक्रीज होके कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर आ गया। अब अगर आप इसको प्लॉट करने बैठोगे तो पहले तो ये इंक्रीज हुआ है ऐसे, फिर ये इंक्रीज हुआ ऐसे, फिर ऐसे। मतलब अगर आप इसको गौर से देखोगे तो पहले ये इंक्रीज हुआ है ऐसे इंक्रीजिंग रेट से, जब एमपी इंक्रीज हो रहा था तो ये इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हुआ। आप देखो ये जो गैप है ये गैप बढ़ता जा रहा है, इंक्रीजिंग रेट से बढ़ा, फिर धीरे धीरे कौन सी रेट से बढ़ा, डिक्रीजिंग रेट से, फिर ये मैक्सिमम हुआ फिफ्टीन पर और ये क्या हो गया हमारा, डिक्रीज हो गया। समझ में आया। शुरुआत में हमारा जो टीपी है वो कैसे इंक्रीज हुआ है, शुरुआत में हमारा टीपी इंक्रीज हुआ है इंक्रीजिंग रेट से, मैंने बताया था ऐसे बनाते हैं। फिर टीपी इंक्रीज हो रहा है हमारा डिक्रीजिंग रेट से, गर्दन झुकाकर, फिर अपने मैक्सिमम पॉइंट पर है और उसके बाद में डिक्रीज हो गया, डिक्रीज हो जाता है तो कर्व हमारा नीचे आ जाता है। समझ में आ गया। ये हो गया टोटल प्रोडक्ट। अब रिलेशन यहाँ पर क्या निकलता है, अगर आप इस तरह से ये लाइंस बना दो, एक लाइन तो आपने ये बना दी और एक लाइन आपने ये बना दी, तो ये रिलेशन ये निकला कि जब एमपी हमारा इंक्रीज हो रहा है, कर्व ऊपर जा रहा है, मतलब एमपी हमारा क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो टीपी हमारा इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन कौन सी रेट से इंक्रीज हो रहा है? इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है। मतलब कर्व कैसे ऊपर गया है हमारा अभी तक, इस तरह से गर्दन ऊपर उठा के। जब एमपी हमारा डिक्रीज हो रहा है तो टीपी हमारा इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन कैसे इंक्रीज हो रहा है हमारा टीपी? डिक्रीजिंग रेट से, मतलब गर्दन झुकाकर। तो ये गर्दन झुकाकर ऊपर गया। जब एमपी हमारा जीरो है तो टीपी क्या है, अपने मैक्सिमम पॉइंट पर है, और जैसे ही एमपी हमारा नीचे आ गया, नेगेटिव हो गया, टीपी हमारा क्या होने लग गया, डिक्रीज होने लग गया। चमक गया अच्छे से, मैंने यहाँ पर क्लियरली बना दिया। ये फर्स्ट स्टेज है, सेकंड स्टेज है, थर्ड स्टेज है। पहले जब एमपी इंक्रीज हो रहा है तो टीपी इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से, इसे बोलते हैं इंक्रीजिंग रिटर्न्स। फिर एमपी डिक्रीज हो रहा है तो भी टीपी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन डिक्रीजिंग रेट से, this is diminishing returns. फिर एमपी जीरो है, टीपी क्या है, अपने मैक्सिमम पॉइंट पर है, और जब एमपी हमारा नेगेटिव हो गया, नीचे आ गया, तो टीपी हमारा डिक्रीज होने लग जाता है, इसे हम लोग बोलते हैं नेगेटिव रिटर्न्स। वही लिखा है when MP increases, जब हमारा एमपी इंक्रीज हो रहा है तो टीपी इंक्रीज हो रहा है कौन सी रेट से, इंक्रीजिंग रेट से। फिर जब एमपी हमारा डिक्रीज हो रहा है, जो हमारी सेकंड वाली स्टेज है, तो भी हमारा टीपी इंक्रीज हो रहा है कौन सी रेट से इंक्रीज हो रहा है, डिमिनिशिंग रेट से। जब एमपी जीरो है, टीपी मैक्सिमम है, जैसे ही एमपी नेगेटिव हुआ टीपी स्टार्ट्स डिक्रीजिंग। और एक होता है यहाँ पर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, ये जो के पॉइंट है, इस पॉइंट को हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। इसका मतलब ये वो पॉइंट है जिस पॉइंट पर टीपी का स्लोप चेंज हो जाता है। इससे पहले टीपी इंक्रीज हो रहा था कौन सी रेट से, इंक्रीजिंग रेट से, लेकिन इसके बाद में टीपी इंक्रीज होगा कौन सी रेट से, डिक्रीजिंग रेट से। तो it is the point where slope of TP changes, जहां पर टीपी का स्लोप चेंज हो रहा है। इस पॉइंट से पहले TP has been increasing at increasing rate, लेकिन from this point TP will increase only at diminishing rate. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आपको याद रखना है। आगे देखो, अब हम बात करते हैं कि शुरुआत में हमें इंक्रीजिंग रिटर्न्स क्यों मिलते हैं, causes of increasing returns to a factor. शुरुआत में हमारा एमपी इंक्रीज क्यों होता है या फिर टीपी हमारा इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज क्यों होता है, उसके पीछे के रीजन। पहला है fuller utilization of the fixed factors. शुरुआत के अंदर हमारे ये जो फिक्स्ड फैक्टर्स है ना, जो पीछे हम लोगों ने देखे थे, ये कैसे होते हैं, लैंड जो है, मशीन है, वो अंडर यूटिलाइज्ड है, मतलब अभी तक हम लोगों ने लैंड और मशीनरी वगैरह को यूज नहीं करा, तो इनका यूटिलाइजेशन हो उसके लिए हमें लेबर की रिक्वायरमेंट होती है। तो हम लेबर जब लगाते हैं, शुरुआत में हमारी मशीनरी अंडर यूटिलाइज्ड, एकदम नई की नई है, किसी ने उसे यूज नहीं करा, तो जब उस पर लेबर काम करने लगती है तो हमें अच्छे रिटर्न्स मिलते हैं। This is the reason हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, इंक्रीज होता है। पहला रीजन समझ में आ गया कि शुरुआत के अंदर in the initial stages fix factors remains under utilised, its fuller utilization calls for greater application of the variable factor. उनका यूज हो नई मशीनरी का, उसके लिए हम उस पर लेबर लगाते हैं, तो शुरुआत में हमारा एमपी इंक्रीज होगा, मतलब टीपी इंक्रीज होगा इंक्रीजिंग रेट से।
दूसरा रीजन है डिवीजन ऑफ लेबर। अभी नई नई मशीनरी आई है, उस पर जब हम लेबर लगाते हैं तो कहीं ना कहीं डिवीजन होता है कि इस मशीन पर पाँच लोगों को काम करना है, इस पे छह लोगों को काम करना है। डिवीजन ऑफ लेबर हो जाता है कि आपको ये मशीनरी चलानी है, हम हर बंदे को उसके अकॉर्डिंग काम दे देते हैं, तो बंदों की एफिशिएंसी इंक्रीज होती है, लेबर की एफिशिएंसी बढ़ रही है, तो ऑब्वियसली बात है एमपी क्या होगा, इंक्रीज होगा। Additional application of variable factors enables process based division of labour. जब हम वेरिएबल फैक्टर्स लेबर लगाते हैं तो डिवीजन ऑफ वर्क होता है, हर बंदा अपनी अपनी एक्सपर्टाइज के अकॉर्डिंग, अपनी अपनी एक्सपर्टीज के अकॉर्डिंग काम करता है, तो एमपी इंक्रीज होगा। और शुरुआत में अच्छा कोऑर्डिनेशन, तालमेल भी रहता है। अभी फिक्स फैक्टर्स अंडर यूटिलाइज्ड है, नए के नए हैं, जब उन पर हम वेरिएबल फैक्टर्स यानी कि लेबर लगाते हैं तो एक अच्छा तालमेल रहता है। नई मशीनरी है, उस पर एक लेबर काम करी है, दो लेबर काम करी है, तीन लेबर काम करी है, तब तक बहुत अच्छा है, वो हमें अच्छे रिटर्न्स देंगे, अच्छे तालमेल रहते हैं उनके बीच में, तो एमपी क्या होगा हमारा, इंक्रीज होगा। लेकिन उसके बाद में हमें क्या मिलते हैं, डिमिनिशिंग रिटर्न्स, यानी कि हमारा जो एमपी है वो क्या होने लग जाता है, डिक्रीज होने लग जाता है। अभी हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने कर्व देखा था, उसके अंदर मैंने आपको बताया था एमपी हमारा क्या होने लग जाता है, फिर धीरे धीरे क्या होने लग जाता है, डिक्रीज होने लग जाता है। रीजन ये भी है कि जब हम उसी एक लैंड या मशीनरी पर बहुत सारी लेबर लगा देते हैं तो शुरुआत में तो मशीनरी अंडर यूटिलाइज थी, किसी ने काम ही नहीं करा था, लेकिन अब मशीनरी का ओवर यूटिलाइजेशन होने लग गया है, मशीनरी को हम औकात से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, तो एक्सीडेंट्स भी होते हैं, वियर एंड टीयर है, यूज़ करते करते मशीनरी खराब हो जाती है, तो हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होने लग जाता है, डिक्रीज होने लग जाता है। समझ में आया? तो वही है fixed, fixity of the factors. As more and more units of the variable factor are combined with the fixed factor, जैसे जैसे हम वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ाते जा रहे हैं, the latter gets excessively utilized. जो हमारे फिक्स फैक्टर्स है उनको हम एक्सेस में यूटिलाइज कर रहे हैं, उनका ओवर यूटिलाइजेशन हो रहा है औकात से ज़्यादा। एक मशीनरी पर तीन लोग काम कर रहे हैं फाइन, लेकिन एक ही मशीनरी पर अगर दस दस लोग काम कर रहे हैं that is not good. तो वियर एंड टीयर होगा, एक्सीडेंटल डैमेजेस होंगे, एफिशिएंसी खराब होती जाती है, एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, तो हमें नेगेटिव, अ, डिमिनिशिंग रिटर्न्स मिलते हैं, एमपी डिक्रीज होगा। फिर इम्परफेक्ट फैक्टर सब्सटीट्यूटेबिलिटी, इसका मतलब है ये जो फैक्टर्स हैं ये एक दूसरे के इम्परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स हैं। आप देखो लैंड है, मशीन है, मशीन की जगह पर जहां पर आपको मशीन को बढ़ाना है वहां पर भी आप सिर्फ और सिर्फ लेबर को बढ़ा रहे हो, मतलब मशीन को आप कांस्टेंट रख रहे हो, आप सिर्फ लेबर को बढ़ाते जा रहे हो। तो मुझे बताओ क्या लेबर मशीन का सब्सटीट्यूट है? क्या हम लेबर की जगह पर सिर्फ मशीन को यूज कर सकते हैं? भाई जहां पर मशीन को बढ़ाना है वहां पर तो आपको मशीन को ही बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन आप मशीन को कांस्टेंट रख रहे हो, सिर्फ लेबर को बढ़ाते जा रहे हो, तो लेबर जो है वो मशीन की जगह नहीं ले सकता कभी, वो मशीन का प्रॉपर सब्सटीट्यूट नहीं है। सब्सटीट्यूट का मतलब है जैसे Gel pen, ball pen. Gel pen नहीं है तो हम बॉल पेन यूज कर सकते हैं, लेकिन मशीन जो लेबर है वो मशीन का प्रॉपर सब्सटीट्यूट नहीं है, इम्परफेक्ट सब्सटीट्यूट है। जो काम मशीन कर सकती है वो मशीन ही करेगी। तो वही हम ज़्यादा से ज़्यादा लेबर को यूज़ करते जा रहे हैं in place of capital, in place of machinery. तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारा जो एमपी है वो डिक्रीज होगा, हमें डिमिनिशिंग रिटर्न्स मिलेंगे। और लास्ट में वही है, जो अच्छा कोऑर्डिनेशन था वो पुअर कोऑर्डिनेशन में बदल गया। शुरुआत में एक दो तीन लेबर काम कर रही है, that is okay. अब उस एक ही मशीन पर चार चार पाँच पाँच दस दस लोग काम कर रहे हैं तो आपस में लड़ाइयाँ होंगी, क्लैशेस होंगे, अभी मुझे काम करना है तू मत कर, अभी मुझे काम करना है ये मेरी टर्न है, तो तालमेल बिगड़ता जाता है। जैसे जैसे हम वेरिएबल फैक्टर्स इंक्रीज करते जाते हैं वो जो आइडियल रेशियो है वो रेशियो क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, फैक्टर्स के बीच में अच्छा कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा, तो हमें क्या मिलते हैं, डिमिनिशिंग रिटर्न्स। चमक गया। अब देखो ये लॉ कब फेल हो जाता है। पहला है जब हमारी टेक्नोलॉजी में कोई इंप्रूवमेंट हो जाए तो लॉ हमारा फेल हो जाएगा, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रपोर्शंस। इस सिचुएशन में अगर टेक्नोलॉजी में कोई इंप्रूवमेंट हो गया तो हम सेम इनपुट से उल्टा हमें ज़्यादा रिटर्न्स मिलने लगेंगे। हमारा लॉ क्या कहता है कि शुरुआत में एमपी इंक्रीज होगा, देन एमपी डिक्रीज होगा, देन एमपी हमारा जीरो होगा, देन एमपी हमारा क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। लेकिन अगर टेक्नोलॉजी में कोई इंप्रूवमेंट हो गया तो एमपी हमारा शायद डिक्रीज नहीं होगा और लॉ क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। When some substitute of the fixed factor is discovered, जब हमारे फिक्स फैक्टर्स जैसे जो लैंड है वो जो कांस्टेंट है उसका हमें कोई सब्सटीट्यूट मिल जाए और अगर हम सब्सटीट्यूट यूज करने लग जाएं तो फिर एमपी हमारा डिक्रीज नहीं होगा, उल्टा हमेशा हमारा एमपी क्या होगा, इंक्रीज ही होगा। तो इन दो सिचुएशंस में हमारा लॉ फेल हो जाएगा, अगर टेक्नोलॉजी में कोई इंप्रूवमेंट आ गया या फिर फिक्स फैक्टर्स का हमें कोई सब्सटीट्यूट मिल गया जिसे हम उस लैंड या मशीनरी की जगह पर यूज कर सकते हैं, तो एमपी डिक्रीज नहीं होगा, क्या होगा, इंक्रीज ही होगा। अब देखो लास्ट में हम कुछ रिलेशंस डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला रिलेशन टीपीएमपी का है जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये चार तीन नंबर के अंदर पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, बड़े मार्क्स के अंदर भी पूछा जाता है। पहला क्या है, टीपी और एमपी का रिलेशन है। ऊपर टोटल प्रोडक्ट है, नीचे मार्जिनल प्रोडक्ट है। सिंपल सा है, जब एमपी इंक्रीज हो रहा है तो टीपी इंक्रीज हो रहा है गर्दन उठाकर, यानी कि इंक्रीजिंग रेट से। So long as MP is increasing, TP is increasing at an increasing rate. पीछे भी देखा था। फिर जैसे ही एमपी हमारा डिक्रीज होने लग जाएगा, डिमिनिश होने लग जाएगा, तो टीपी इंक्रीज होगा हमारा कौन सी रेट से, डिमिनिशिंग रेट, यानी कि डिक्रीजिंग रेट से, मतलब गर्दन झुकाकर। जब एमपी हमारा जीरो है तो उस टाइम पर टीपी में कोई एडिशन नहीं हो रहा। हम लोगों ने देखा था टीपी कांस्टेंट था 15 15, उस टाइम पर टीपी क्या है, मैक्सिमम है। और जब एमपी हमारा नेगेटिव होता है तब टीपी हमारा क्या होने लग जाता है, डिक्रीज होने लग जाता है। तो एमपी जो है वो टीपी की रेट है सिंपली। जब एमपी हमारा इंक्रीज हो रहा है तो टीपी इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से, एमपी डिक्रीज हो रहा है तो टीपी इंक्रीज हो रहा है डिक्रीजिंग रेट से, एमपी जीरो है तो टीपी हमारा मैक्सिमम है और एमपी नेगेटिव हो गया तो टीपी हमारा क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। सिंपल सा रिलेशन है, समझ में आ गया, इजी पीजी है। Stage one, stage two, stage three. Stage one का नाम है इंक्रीजिंग रिटर्न, स्टेज टू का नाम है डिमिनिशिंग रिटर्न और थर्ड का नाम है नेगेटिव रिटर्न्स।
एक रिलेशन और है एपी और एमपी के बीच का भी। प्लॉटिंग करने की जरूरत नहीं है, सिंपल सा तीन नंबर का क्वेश्चन है, कोई प्लॉटिंग यहाँ पर नहीं आएगी। एपी और एमपी का रिलेशन किस तरह से दिखाना है, एक्स एक्सेस वाई एक्सेस। नीचे हम दिखाते हैं यूनिट्स ऑफ वेरिएबल फैक्टर, और हमारा वेरिएबल फैक्टर क्या है, लेबर है। और इधर हम रिलेशन दिखा रहे हैं मार्जिनल प्रोडक्ट का और एवरेज प्रोडक्ट का, दोनों दिखा दो। सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल सा है। हमें सबसे पहले क्या दिखाना है, हमारा एवरेज प्रोडक्ट दिखाना है। तो एक काम करो, एवरेज प्रोडक्ट को हम लोग क्या कर देते हैं, इस तरह से पहले इंक्रीज होगा, then क्या होगा, डिक्रीज होगा। ये हमारा एवरेज प्रोडक्ट है। क्या है, एवरेज प्रोडक्ट। सिंपल सा ध्यान में रखना है, पहले एवरेज प्रोडक्ट इंक्रीज होगा, then क्या होगा, डिक्रीज होगा। समझ में आ गया। अब मार्जिनल प्रोडक्ट आपको किस तरह से बनाना है, मार्जिनल प्रोडक्ट यहीं से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन आपको क्या मेक श्योर करके रखना है कि मार्जिनल प्रोडक्ट, मार्जिनल प्रोडक्ट ये जो एवरेज प्रोडक्ट है इसको काटता हुआ जाएगा इसकी पीक पे से। पीक मतलब ये एवरेज प्रोडक्ट का मैक्सिमम पॉइंट है ना, ये इसे यहाँ से काटता हुआ जाएगा। और मार्जिनल प्रोडक्ट के लिए हम लोगों ने पढ़ा है कि वो जीरो होके नेगेटिव भी हो जाता है। तो ये हो गया हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट। दोनों सेम पॉइंट से स्टार्ट हुए, पहले आपने एवरेज प्रोडक्ट बना दिया। मार्जिनल प्रोडक्ट एपी से ऊपर रहेगा हमेशा, याद रखना। और मार्जिनल प्रोडक्ट एवरेज प्रोडक्ट को उसकी पीक पर से, उसके मैक्सिमम पॉइंट से काटता हुआ जाएगा। एपी कभी नेगेटिव और जीरो नहीं होता, मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा जीरो होके क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो अगर अब आप इस कर्व को स्टडी करोगे तो आपके सामने आएगा AP increases as long as MP is more than AP. देखो इस ई पॉइंट से पहले एपी क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा है, एपी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। एपी तब तक इंक्रीज हो रहा है जब तक एमपी एपी से बड़ा है। देखो इस पॉइंट से पहले, ई पॉइंट से पहले कौन सा कर्व ऊपर है, येलो वाला या ब्लू वाला? येलो वाला ऊपर है। जो कर्व ऊपर होता है वही बड़ा माना जाता है। तो एपी तब तक हमारा इंक्रीज हो रहा है, मतलब ऊपर जा रहा है, जब तक एमपी एपी से बड़ा है। MP is greater than AP. कैसे? क्योंकि एमपी का कर्व ऊपर है, जिसका कर्व ऊपर होता है वही बड़ा माना जाता है। समझ में आया? उसके बाद में एपी डिक्रीज होने लग जाता है, ई पॉइंट के बाद में नीचे आ रहा है, मतलब डिक्रीज हो रहा है। इस सिचुएशन के अंदर एमपी एपी से लेस है, पहले एमपी ऊपर था, अब देखो एमपी नीचे है, ब्लू वाला कर्व ऊपर है और येलो वाला कर्व नीचे है, तो MP is less than AP. AP अपने मैक्सिमम पॉइंट पर है ई पर, और इस पॉइंट पर एपी और एमपी दोनों बराबर हैं। ये देखो यहाँ पर दोनों कट हो रहे हैं, दोनों क्या है, इक्वल है, मतलब एमपी एपी को कट कर रहा है उसके मैक्सिमम पॉइंट पर। एपी एमपी हमारा जीरो हो सकता है, देखो इस पॉइंट पर जीरो है और नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन एपी हमेशा हमारा क्या रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा। समझ में आया? एक बार दोबारा अगर मैं यहाँ पर बनाना चाहूँ, मैंने बोला ये क्या है, एपी है, ठीक है, अब हमें ये मेक श्योर करके रखना है कि जो एमपी है वो एपी को उसके मैक्सिमम पॉइंट से काटता हुआ जाए। तो ये जो है वो इसे यहाँ से काटता हुआ जाएगा। मान लो ये मैक्सिमम पॉइंट है, ये एमपी हो गया। तो मैंने क्या बताया कि भाई जब एपी इंक्रीज हो रहा है तब एमपी एपी से ग्रेटर है, ठीक है। जब एपी डिक्रीज हो रहा है तब एमपी एपी से लेस है, कर्व नीचे हो गया। एपी अपने मैक्सिमम पॉइंट पर है जब ये दोनों इक्वल हैं, क्योंकि एमपी जो है वो एपी को क्या कर रहा है, कट कर रहा है। एमपी हमारा जीरो और नेगेटिव हो सकता है, लेकिन एपी हमेशा हमारा क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। समझ में आ गया? तो इसी के साथ में हम लोगों ने हमारा चैप्टर नंबर सेवन कंप्लीट कर लिया। अब कल की क्लास में हम लोग करेंगे हमारा chapter number eight concept of cost, जिसके अंदर बहुत सारे कर्व्स हमें पढ़ने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको कॉस्ट पढ़ना है ना तो आपको ये चैप्टर अच्छे से आना चाहिए, प्रोडक्शन आपको आना चाहिए, क्योंकि प्रोडक्शन और कॉस्ट दोनों एक दूसरे का उल्टा है। उसके अंदर बहुत सारे कर्व्स है और वो सारे कर्व्स इन कर्व्स के ऑपोजिट है। तो अगर ये आता है तब वो आप अच्छे से कर सकते हो। तो प्लीज़ यहाँ तक का अच्छे से पढ़ के रखना, और लेक्चर अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करा करो, ताकि मैं ट्वेल्थ के अंदर आप लोगों के लिए मोटिवेट होके और वीडियोस बना सकूं। मतलब जितना आप लोग शेयर करोगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगी। So I will see you in next class. Lots of love, bye bye.